Hey hello what's up everyone, welcome back again to Sachin Trades. और आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं intraday support and resistance level के बारे में। हर कोई कहता है बहुत अच्छी होती है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है, पर कोई भी ये नहीं बता रहा है किस तरह से उन्हें मार्क करना है, किस तरह से उन पर ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है, किस तरह से उन्हें ऑब्जर्व करना है, कौन सा टाइम फ्रेम अच्छा है, कहाँ पे बनेगी, कैसे बनती है, वो सारी बातें आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। intraday priceaction के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही क्लासिक टॉपिक है। आज हम पूरा इसे डाइसेक्ट करेंगे और पूरा एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। तो बने रहिए वीडियो के अंदर, पूरा चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, वीडियो को LIKE कीजिए और वीडियो को SHARE कीजिए। मिलते हैं इंट्रो के बाद में। सो support and resistance level के बारे में मैं जब भी, भी बात करता हूं तो आप सभी जानते हैं support and resistance levels are very very effective methods of trading using priceaction, और ये बहुत ही बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करती है जब मार्केट के अंदर हम ट्रेड करते हैं, specially in the volatile instruments like nifty, banknifty और आजकल नया इमर्जिंग इंडेक्स भी आ रहा है that is known as fin nifty. तो काफी लाइक uh, बहुत ही आसान कर देती है trading को। अगर आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की ही स्ट्रेटजी को यूज करके अगर आप ट्रेड करते हो तो काफी आपके लिए रिलायबल मेथड ये बन सकता है trading के अंदर। ठीक है, तो हम आज डिस्कस करेंगे किस तरह से इन्हें मार्क करना है, किस तरह से इन्हें ऑब्जर्व करना है और किस तरह से इन पर ट्रेड एग्जीक्यूशन आप कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं <clears throat> कौन कौन से टाइम फ्रेम्स, कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो हमें इन चीजों को करते हुए ध्यान में रखने चाहिए। तो सबसे पहले सबसे बेसिक होता है एक किसी भी एनालिसिस के लिए उसका टाइम फ्रेम। तो टाइम फ्रेम की जब हम बात करें तो हम इसमें सिर्फ 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम यूज करते हैं। मैं Sachin Trades की बात कर रहा हूं, हमारी टीम यूज करती है, तो सिर्फ हम 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे ही एनालाइज करते हैं। अगर आप इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की लेवल चाहते हो, काफी अच्छी लेवल चाहते हो, तो एक बड़ा टाइम फ्रेम होना चाहिए। और intraday के according 15 minute is a very good time frame, because if you are doing intraday, because आपका टाइम फ्रेम अगर trading टाइम फ्रेम रहता है वो 5 मिनट रहेगा, 3 मिनट रहेगा, और समटाइम्स और even after you can use also 1 minute time frame also. ठीक है, क्योंकि अच्छा ट्रेंड अगर आपको कैप्चर करना है तो 1 मिनट पे भी बहुत अच्छी ट्रेड्स मिलती है, ऑल्दो ये थोड़ा सा ज्यादा प्रैक्टिस रिक्वायर करता है, बट यस ओके। तो 15 minute is a good time frame to mark those important levels on the chart. ठीक है, तो सबसे पहले हमने देख लिया टाइम फ्रेम कौन सा था, दैट इज 15 मिनट्स। एंड अब हम बात करते हैं कि क्या किस ऑर्डर में हमें <clears throat> चीजों को एनालाइज करना है। तो सबसे पहले रहता है चार्ट। देखो हमारे पास इस तरह से होगा चार्ट, या तो ऊपर तीन हिस्सों में अगर मैं चार्ट को डिवाइड कर दूं तो या चार्ट इस जोन पे होगा, या चार्ट अपने मीन के पास में होगा, या चार्ट अपने डाउन साइड पे होगा। तो तीनों ही केस के अंदर हमें हमेशा ऑब्जर्व करना है टॉप टू बॉटम को। मैं जो ऑब्जर्व करता हूं वो मैं हमेशा ऑब्जर्व करता हूं टॉप टू बॉटम कि ऊपर का priceaction क्या रहा, फिर नीचे का priceaction क्या बना, फिर उससे नीचे का priceaction क्या है। चाहे चार्ट यहाँ हो, यहाँ हो, यहाँ हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हम इसी ऑर्डर में चार्ट को एनालाइज करते जाएंगे और हमारी लेवल्स को मार्क करते जाएंगे जो जो हमारी इंपॉर्टेंट लेवल्स बन रही होगी। ठीक है, तो दो रूल, दूसरा rule first and second all I think clear है सभी को। द थर्ड रूल इज कि हमें अगर जोन को मार्क करना है, हमें हमारा अगर वो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जोन बनाना है, तो हमें उसके लिए एटलीस्ट दो से तीन कैंडल की विक्स का टच की जरूरत रहती है। बॉडी अगर हमने यहाँ पे विक बनाई, एक किसी कैंडल की यहाँ बॉडी आ गई और हमारे पास दो विक और है, तो हम कंसीडर कर सकते हैं, बट दो से तीन कैंडल की विक्स होना this it is good thing, वो एक जोन पावरफुल जोन कंसीडर कर सकते हैं। और टाइम फ्रेम रहेगा हमारा फिफ्टीन मिनट्स का, तो उसकी के ऊपर हम हमारी ऑब्जर्वेशन को कैरी आउट करेंगे। Okay, so these are the three basic rules. I think ये इजी है, क्लियर हो गए सभी को, और इस तरह से इनको यूज करके हम अपनी लेवल्स को बहुत आसानी से मार्क कर सकते हैं without any confusion, without any chaos. Okay, तो, uh, let's begin marking the levels, और मैं चार्ट पे ही आपको सारा समझाऊंगा। इसके अलावा राइट एक दो और पॉइंट मैं आपको समझाना चाहूंगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट रहते हैं। <clears throat> अगर आप डेस्कटॉप यूजर हो tradingview के, तो आपको पता होगा there is an alt R key. तो ऑल्ट आर की से क्या होता है ना, ऑल्ट और आर जब आप प्रेस करते हो तो चार्ट जूम हो जाता है, जूम हो जाता है टू स्क्रीन फिट, उसे कहते हैं स्क्रीन फिट साइज। तो स्क्रीन फिट साइज के लिए चार्ट जूम हो जाता है, और अगर चार्ट स्क्रीन फिट पे आ रहा है तो हम इसे एक, मैंने इसे, अ, नाम दे रखा है, लाइक ऐसा कुछ होता नहीं है, बट मैं इसे बोलता हूँ alt, alt R analysis. Alt R analysis क्या है एक्चुअली, ये आपको चार्ट पूरा जूम कर देता है स्क्रीन के ऊपर, tradingview उस चार्ट को बढ़ा देता है, कैंडल जूम हो जाती है। तो जितनी कैंडल उस चार्ट पे बन रही है, आप सबसे पहले उस चार्ट पे उतनी ही कैंडल का एनालाइज करोगे। ओके, तो पहला रूल था हमारे पास में कि हमें सिर्फ, अ, फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे लेवल्स को मार्क करना है। <clears throat> सेकंड रूल था हमारा पास कि हमें वो ही लेवल्स को मार्क करना है जो हमें दो से तीन वीक्स का टच दे रही हो। और थर्ड रूल था कि हमें ऑल्ट आर एनालिसिस को यूज करना है। ठीक है, तो ये जो हमारा ऑल्ट आर एनालिसिस है इसे हम यूज करेंगे, कैसे करते हैं मैं आपको बताऊंगा। और तीसरा एक और रूल था कि हम सिर्फ टॉप टू बॉटम जाएंगे, ये टॉप है और ये चार्ट का बॉटम है, तो हम इससे टॉप टू बॉटम ही फॉलो करने वाले हैं लेवल्स को मार्क करने के लिए। और अगर ऑल्ट आर एनालिसिस के अंदर भी, अ, कैंडल्स कम पड़ रही है या फिर लेवल्स नहीं बन पा रहे, तो हम इससे थोड़ा सा और एक्सपेंड करेंगे अगर हमें इनमें से सेटिस्फैक्ट्री लेवल्स नहीं मिल पा रही है। तो ये मैं क्या बोल गया, ये शायद आपको ना समझ में आया हो आई थिंक, क्योंकि, अ, मैंने देखा है कि कुछ मेंटीज को मैंने बताया था तो मेंटीज के नहीं समझ में आया था। कोई बात नहीं, हम चार्ट पे चलेंगे, चार्ट पे पूरा ये ऑल्ट आर वाला जो किस्सा है वो सारा मैं आपको समझा दूंगा। अगर आप डेस्कटॉप यूजर हो तो ये आपके लिए काम की चीज है, नहीं तो आप मोबाइल यूजर हो तो आपको जूम अपने हाथों से ही उसे करना होगा, क्योंकि मोबाइल में ऐसा कोई शॉर्टकट की नहीं होता है। ओके, सो इस चीज का आप ध्यान रखें। लाइक अभी हम चलते हैं चार्ट पे, <clears throat> तो मैं मेरा tradingview ऐप ओपन कर लेता हूँ।
ओके, सो tradingview मैंने ओपन कर लिया है और आप देख सकते हो यहाँ पे banknifty का चार्ट हमारे पास प्लॉटेड है। banknifty का चार्ट पे हम डिस्कशन करेंगे। पहले banknifty पे ही देख लेते हैं। लेवल्स इंपॉर्टेंट, मेनली इंडेक्स पे बहुत अच्छा इनका इफेक्टिवनेस रहता है। ओके, सो <clears throat> पहले मैं आपको थोड़ा ऑल्ट आर का बता देता हूँ। देखो चार्ट इस तरह से है। अभी मैं जैसे ही ऑल्ट आर प्रेस कर रहा हूँ तो ऑल्ट आर प्रेस करने से चार्ट जूम आउट होगा। आपने देखा होगा ऑल्ट आर प्रेस करते ही चार्ट जूम इन हो चुका है और बड़ा हो चुका है, स्क्रीन फिट साइज आ चुका है चार्ट का। तो सबसे पहले हम इस चीज का एनालिसिस करते हैं, तो हमेशा इस चीज का ध्यान रखें। तो रूल्स कोई ज्यादा खास नहीं है, चार रूल्स बताए थे मैंने आपको। सबसे पहले अगर आप स्क्रीन यूजर हो, डेस्कटॉप यूजर हो, तो आपको सबसे पहले ऑल्ट आर जो स्क्रीन फिट साइज के चार्ट्स हैं उन्हीं का एनालिसिस करना है। सेकंड, हमें टॉप टू बॉटम अप्रोच को फॉलो करना है। दूसरा, लाइक हमारे पास जो तीसरा रूल था हमारा, दैट इज 15 मिनट का चार्ट ही आपके पास होना चाहिए। And the fourth one rule is 2 से 3 कैंडल की विक्स का टच हमें मिलना चाहिए, तो हम उन लेवल्स को कंसिडर कर सकते हैं without any hesitations, without any doubt. Okay, तो स्टार्ट करते हैं मार्किंग करना और देखते हैं किस तरह से हमने लेवल मार्क करनी है। तो मैंने ऑल्ट आर लगा लिया है, 15 मिनट का चार्ट लगा लिया। अब मैं टॉप टू बॉटम फॉलो करूंगा और चार्ट्स को मार्क करना स्टार्ट करने वाला हूं। Okay, so you can see this is on alt R, और अभी मैंने यहां से एक रे ले ली और अब हम कैंडल्स की विक्स को मैच करना स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको दो से दो तीन कैंडल का विक मैच हो रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ किस तरह से हमें मिल रही होगी wick. Okay, this is a good one. यहाँ से दिखाता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे आप तीन से ज्यादा, 2 से 3 चाहिए थी, हमें 3 से ज्यादा कैंडल्स की विक मिल रही है और कुछ एक की बॉडी भी मिल रही है, तो that is a considerable thing, हम उसे कंसिडर कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हमने हमारा पहला जोन, अ, इस पे मार्क कर लिया। अब मैं एक छोटा सा इसके ऊपर डब्बा बना देता हूँ, बॉक्स, यू नो, तो हमें थोड़ा सा इसकी इफेक्टिवनेस दिख जाएगी। अगर हमें कभी इसकी जरूरत पड़ेगी तो मैं इस तरह से डब्बा बना देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, छोटा सा <coughs> बॉक्स बना देता हूँ ताकि जोन थोड़ा अच्छा लगे, ठीक है। तो हमने, ओह सॉरी, कंट्रोल जेड, ओके, तो पहली लेवल हमने निकाल ली। कंट्रोल जेड मैंने, ओ, सॉरी, ऑल्ट आर मैंने दबा रखा है और ऑल्ट आर पे हमें इतनी कैंडल्स दिखा रहा है, तो मैं ऑल्ट आर के हिसाब से, अ, एनालाइज कर रहा हूँ। अब देखो नीचे चलते हैं। अब आपको इस तरह से और भी मिलेगी, पर यहाँ पे देखो इतना इसके पास में यहाँ पे एक और लेवल बनाऊंगा तो उसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि हमें trading करनी है, हमें कोई फैंसी वर्क नहीं करना चार्ट के ऊपर, हमें trading के लिए लेवल्स निकालने हैं जो कुछ इफेक्टिवनेस शो करे, जो हमें कुछ वैल्यू प्रोवाइड करे, तो उसी लेवल्स को हम ढूंढ रहे हैं, उन्हीं लेवल्स को हम कैच करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो अब मैं नीचे आया, मुझे यहाँ पे एक लेवल दिख रही है, ठीक है, यहाँ पे मैं कुछ लेवल्स को आइडेंटिफाई कर पा रहा हूँ, ओके। <clears throat> तो आप यहाँ देखोगे यहाँ देखोगे तो आपको वन टू थ्री फोर है ना, ऑलमोस्ट टू टू थ्री टचेस मिल रहे हैं। बट अब ये लाइन जो है ये कैंडल्स के अंदर से जा रही है, या you you can see that कि यहाँ पे एक कैंडल के अंदर से लेवल चली गई। तो हम यहाँ पे बॉक्स तो नहीं बनाएँगे अभी के लिए, है ना, इस केस के अंदर, क्योंकि कैंडल्स बहुत डीप है ये वाली कैंडल्स, तो इसमें बॉक्स बनाना is not a good thing. तो मैं यहाँ पे बॉक्स तो नहीं बनाऊँगा, बट ये लेवल हम कंसिडर जरूर करेंगे क्योंकि this can act as an important level. अगर हमारी कोई ट्रेड ली हुई है, अगर हमने यहाँ ऊपर की तरफ मान लो हम शॉर्ट करते हैं और समथिंग लाइक दैट, तो और यहाँ तक हमारे टारगेट्स आते हैं, लाइक मैंने यहाँ पे कहीं शॉर्ट किया, मुझे यहाँ अपॉर्चुनिटी मिली, मैंने यहाँ शॉर्ट किया, तो यहाँ तक मैं मेरा टारगेट बुक करने की कोशिश करूँगा, that is my partial targets, ठीक है, तो मैं उन्हें बुक करने की सोचूँगा, ठीक है, इस तरह से। तो हमने एक और लेवल यहाँ ड्रॉ कर ली। <clears throat> अब, अब और नीचे चलें तो यहाँ पे कुछ मिल सकता है, like this can be an also an important level, तो we can mark, we can mark, we can mark this all. यहाँ पे दो कैंडल के तो हमें टचेस मिल रहे हैं, दो, दो कैंडल आर सफिशिएंट, तो हमने यहाँ पे भी मार्क कर ली। अब हमें ऑल्टार के अंदर <clears throat> इससे ज्यादा नहीं मिलेगा, और मैं अब इतना नीचे चला जाऊँगा, लाइक मैं अगर ये लेवल मार्क करता हूँ तो इस लेवल की मेरे पास यूजफुलनेस नहीं है। आप समझते जाना, मैं जो जो पॉइंट बता रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस लेवल की मेरे पास यूजफुलनेस नहीं है क्योंकि ये बहुत लेस चांसेस है, बहुत ही बहुत ही लेस प्रोबेबिलिटीज है कि मार्केट जो अभी 41,542 पे है, लाइक 14,500 पे है, वो एक दिन के अंदर 14,700 की लेवल्स तक आ जाए। लाइक अराउंड कितना पॉइंट्स, तीन सौ, आठ सौ पॉइंट, आठ सौ points, it's, it's a very hard, है ना। अगर ऐसा होता है तो हम intraday के अंदर इन लेवल्स को मार्क कर लेंगे, पर अभी के लिए जो सिनेरियोज वगैरह हम, अ, end of the day analysis करते हैं उसके अकॉर्डिंग ऐसे चांसेस कम रहते हैं कि आठ सौ, आठ सौ पॉइंट्स डेली मिल जाए मार्केट के अंदर। सो, अ, बिट लेस प्रोबेबिलिटीज, तो हम इसे कंसिडर अभी के लिए नहीं कर रहे हैं, तो हम इसे, अ, छोड़ सकते हैं, ठीक है। इतनी डीप लेवल्स बनाने की कोई जरूरत नहीं है। तो हमने नीचे की कुछ लेवल्स बना ली, वैसे भी मार्केट कंसोलिडेशन के अंदर है तो कुछ इस तरह की लेवल्स हमें मिलेगी। अब हम थोड़ा सा जूम आउट करते हैं, मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ चार्ट को ताकि मैं जूम, जूम आउट कर पाऊँ और मैं देखता हूँ और इंपॉर्टेंट लेवल <clears throat> निकाल के आता है, क्योंकि हमने ऑल्टार पे एनालिसिस कर लिया, अब हम और इंपॉर्टेंट लेवल चाहते हैं, और अच्छी लेवल चाहते हैं। तो आपको एक बहुत अच्छी लेवल दिख रही होगी, ये देखो, ये लेवल बहुत ही बहुत ही प्यारी लेवल है। कितना अमेजिंग, अचानक से जैसे इस लेवल को मार्केट ने टच किया, जैसे ही, अ, banknifty इस लेवल तक आया, अचानक से फुल रैपिड सेलिंग हुई है। मतलब कि this is an important level. और आप देख सकते हो ये साइकोलॉजिकल नंबर भी है अराउंड 42,000, तो 42,000 की लेवल भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे इसने मार्केट ने प्रूव किया है इसको कि ये इंपॉर्टेंट लेवल है, so you need to market, है ना, हमें इसे मार्क करना चाहिए। तो मैं इसे थोड़ा सा बैलेंस आउट कर देता हूँ so that we can have some good, yes okay. यहाँ पे आपको दो कैंडल्स की विक्स का टच मिल रहा है। प्रीवियसली भी आपको कहीं ना कहीं आप देखोगे तो आप ट्रेस आउट कर सकते हो, मेरे को आइडिया लग गया था तो मैंने यहाँ से मार्क कर दिया, ठीक है। तो हमारे लिए that is also, this is an also an important level, बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट लेवल हो सकती है, बहुत रैपिड और बहुत ही फ्रूगल वर्क कर सकती है हमारे लिए, बहुत काम का काम हो सकता है। तो हमने ये भाई लेवल को मार्क कर लिया। So I think these are the sufficient levels अभी के लिए। अभी जो सिनेरियोज है मार्केट साइडवेज चल रहा है तो उसके अकॉर्डिंग मुझे ये लेवल्स बहुत ही सफिशिएंट लग रही है कि अगर कोई priceaction होगा तो यहाँ इन लेवल्स के बीच में होने की probabilities are very very high. पहले मार्केट यहाँ पे कुछ रीटेस्ट करेगा तो यहाँ पे कुछ लेवल के लिए प्रॉब्लम्स हो सकती है, यहाँ पे मार्केट फाइट करेगा, फिर ऊपर जाएगा तो यहाँ पे फाइट करेगा, और अगर नीचे जाता है यहाँ से तो यहाँ पे नीचे के लेवल्स पे हमें सपोर्ट देखने को मिल सकता है, फिर नीचे के लेवल्स पे सपोर्ट। और <clears throat> इनको ट्रेड कैसे करना है, मैं आपको बहुत ही अच्छी बैलेंस टेक्निक बताता हूँ इनको ट्रेड करने की। आपको हमेशा इन लेवल को ट्रेड करने के लिए एक बार नीचे आए, टेस्ट करे, या तो कुछ इस तरह से डब्ल्यू पैटर्न बनाए, या फिर यहाँ पे एक रीटेस्ट दिखाए। रीटेस्ट पे आप इस पे एंट्री लो, बहुत अच्छी ट्रेड मिलती है, very very good risk rewards and all, बहुत अच्छा स्टॉप लॉस और बहुत अच्छी रिस्क रिवॉर्ड मैनेजमेंट वाली ट्रेड मिलेगी और आप बिलीव नहीं करोगे बहुत अच्छे प्रॉफिट्स होते हैं इन ट्रेड्स पे। तो आप इस तरह से अपने <clears throat> मार्केट में लेवल्स को एनालाइज करते हैं। तीन चार रूल से, सिंपल रूल से मैंने आपको सारा रूल से समझा दिया। अभी एक और चार्ट चेक लेते हैं, रिलायंस का चार्ट देख लेते हैं, स्टॉक्स के भी चार्ट आपका एनालाइज हो जाएँगे साथ साथ में। तो रिलायंस में तो चलो मैंने लेवल्स बना रखे हैं, ओके, ऐसा कुछ है नहीं रिलायंस में पहले से भी कुछ करने लायक। लाइक आप देख सकते हो यहाँ पे आपको टचेस दिख जाएँगे, मैं लेवल नहीं डाली, मैंने जोन बना रखे हैं। So I will make some levels also. Okay, so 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 यहाँ पे आप देखो इस कैंडल का और इस कैंडल का ये दिख रहा होगा आपको, एक इन दोनों कैंडल का ये रहा, इस कैंडल का ये रेड कैंडल इसका जो विक है और इन दोनों कैंडल्स का जो विक है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट टच हो रहा है। तो this is an important level. और ऑल्दो ये कंसोलिडेशन चल रही है, this is a consolidation zone, a bigger broad consolidation zone, तो हमने इसमें नीचे की तरफ भी इस तरह से यहाँ पे आप देखो ये डबल बॉटम्स बने हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे एक पूरा जोन मार्क कर लिया। तो possible trades are like one, two, this is the one trade, यहाँ से आके शॉर्ट हो सकता है, एक ट्रेड ये बन सकती है, एक नीचे से जाके ऊपर जाने की कोशिश करेगा। This is high probability trade, ठीक है, क्योंकि this is the third touch and this is an high probability trade to take off. Okay, तो आप कंसिडर कर सकते हो। ओके, अब हम बात करते हैं nifty, nifty और चेक कर लेते हैं लास्ट। आई होप इससे आपको सारा क्लियर हो जाएगा डाउट्स जो भी आपका इस टॉपिक में डाउट होंगे। सो nifty सिमिलर से चार्ट्स हैं। मैं सबसे पहले 15 मिनट का चार्ट रूल सेटिस्फाई, ऑल्ट आर दबा दिया, चार्ट जूम जूम इन हो गए हैं और अब मैं यहाँ पे लेवल्स को मार्क करना स्टार्ट करता हूँ। <coughs> Okay, so this and this, okay, you can see now, यहाँ से हम मैच करते हैं तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, <coughs> ओ सॉरी, यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे आप देखो एक दो तीन, अराउंड तीन, दो तीन कैंडल का टच मिल रहा है, बॉडीज भी मिल रही है, ठीक है, ऑलमोस्ट एवरीथिंग इज गुड। तो एक इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए ये निकल के आती है और मैं यहाँ पे थोड़ा सा जोन बनाना चाहूँ तो इस तरह से जोन भी बना सकता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Okay, so this is an important level for Nifty in 15 minutes time frame. पहली लेवल हमने निकाल ली है, रूल्स हमने फॉलो किए। सबसे पहला रूल था 15 मिनट का time frame, top to bottom approach, alt R analysis की जरूरत जब तक पुरानी लेवल्स की जरूरत नहीं है तो ओल्ड आर एनालिसिस को फॉलो करेंगे और दो से तीन कैंडल का टच आना चाहिए। तीन चार रूल है, बहुत अच्छे से लेवल्स हम मार्क कर सकते हैं। ओके, सबसे पहले हमने लेवल बना दिया। इसके बाद अब यहाँ पे मैं लेवल बना सकता हूँ, पर वही है, कायोस हो जाएगा, बहुत पास की लेवल है <clears throat> इसलिए कंसिडर नहीं कर रहे। थोड़ा नीचे चलते हैं, यहाँ पे कुछ करने की कोशिश करते हैं, अगर कुछ दिखता है तो। Yes, something is happening there, so we can consider this level also. Okay, we can consider this level, but ये लेवल कैंडल्स को काट के जा रही है, बहुत अच्छी हेल्दी कैंडल को काट के गई है। सो इसको लेवल रखेंगे, इसको जोन नहीं बनाएंगे। थोड़ा और नीचे चलते हैं, यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे आपको कुछ बैलेंस दिख रहा है कि अचानक से मार्केट एक रैपिड ऑफ आता है, फिर वहां से उठ जाता है। Like this is something happening there in this level कि यहाँ पे कुछ ऐसा हुआ कि मार्केट अचानक से ऊपर चला गया, तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल हो सकती है। तो we can consider this also an important level. Okay, just a second, मैं एक बार और ऑल्ट are दबा देता हूँ। This is the chart, और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट लेवल है, यस देख सकते हो आप। ओके, यहाँ पे आप देखो एक दो तीन, तीन से चार कैंडल का टच मिल रहा है, काफी अच्छी इंपॉर्टेंट लेवल है, पीछे तक रिस्पेक्ट हुई है। So that is an important level, आप इसे मार्क कर सकते हो। सो, यहाँ पे भी मैं लाइक uh, जोन नहीं बनाना चाहूंगा, जोन क्लियर नहीं दिखेगा, तो लाइन सही है, लाइन रखेंगे हम। uh, ये भी एक इंपॉर्टेंट लेवल थी। अब मैं थोड़ा सा इसको जूम आउट किया है ताकि मैं इस लेवल को भी देख सकूं। ये भी एक इंपॉर्टेंट लेवल है। सेम nifty banknifty के ट्रेंड्स लगभग सेम रहते हैं, तो like we not to worry about these things. Okay, हमने वहाँ banknifty में भी इस तरह से लेवल मिली जहाँ पे रैपिड सेल ऑफ हुआ, और <clears throat> nifty पे भी हमें इस तरह की लेवल मिल रही है, तो हमने मार्क कर ली, ठीक है। और नीचे चाहोगे तो यहाँ बना सकते हो, बट यहाँ पे मैं नहीं बनाऊंगा, मैं यहाँ बनाना चाहूंगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमें इक्वल बॉटम टाइप समथिंग मिल रहा है। इन दोनों कैंडल्स के जो लोज थे वो एकदम बराबर है। So we can try to match something out there. मैं इनका कुछ मैच करना चाहूंगा। दो तो कैंडल है ही, चलो नहीं मिल रहा मैच पीछे, पर दो कैंडल है, मैं यहाँ पे इन्हें कंसिडर करूंगा, that is an important level. क्योंकि अगर मार्केट यहाँ पे ट्रिगर होता है, देखो वैसे मैंने बहुत ज्यादा लेवल्स बना दिए, चार सौ पॉइंट तक की बना दिए, बट ठीक है, कंसिडरेबल है, मान लेते हैं। अगर मार्केट यहाँ पे ट्रिगर होता है, देखो this is an important zone, ठीक है, ये एक, एक यहाँ से इंपॉर्टेंट जोन बन रहा है, ठीक है, this is an important zone, like मैं मार्क करता हूँ थोड़ा, ऑल्दो उसकी लिक्विडिटी इनटेक हो चुकी है, but still this is something very very important. अगर यहाँ पे मार्केट आता है इस तरह से, तो अगर इन लेवल्स पे मार्केट आएगा तो पहले इस लेवल को वो मार्केट ट्रिगर करेगा, इस लेवल को मार्केट ट्रिगर करने के बाद में, जस्ट अ सेकेंड, इस लेवल को ट्रिगर करेगा तो मार्केट यहाँ से एक्शन दिखाना स्टार्ट करेगा। मेरी ट्रेड हमेशा यहीं बनेगी, इसके ऊपर रिटेस्ट होगा तो मैं यहाँ से ट्रेड लूंगा, अगर यहाँ से एक्शन दिखाएगा, यहाँ पे रिटेस्ट होगा तो मैं यहाँ से ट्रेड लूंगा, ठीक है। तो हम हमेशा, मैं जब भी इन लेवल्स पे ट्रेड करता हूँ, मैं इन पे रिटेस्ट की ट्रेड लेता हूँ, क्योंकि उन पे ज्यादा मुझे एक्यूरेसी फील होती है। सो I hope कि आप <clears throat> इन रूल्स की मदद से लेवल बनाना सीख चुके होंगे और काफी आपको एक बड़ा आइडिया, ब्रॉडर आइडिया मिल चुका होगा कि किस तरह से लेवल्स को आपको ड्रॉ करना चाहिए। ओके, लाइक uh, हमने तीन चार एग्जांपल्स कर लिए लेवल को ड्रॉ करने की, तो भी आपको कोई डाउट हो तो you can message me on Telegram, आपको <clears throat> मेरी आईडी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बेसिकली uh, चार रूल्स थे, हमने चारों रूल्स को डिस्कस किया। मैं एक बार आपके लिए वापस से रिपीट कर देता हूँ। That first rule is 15 minute का टाइम फ्रेम होना चाहिए। Second is top to bottom approach करेंगे, हमेशा टॉप से बॉटम के लिए लेवल्स को मार्क करेंगे। दो से तीन कैंडल की विक्स का टच होगा और अगर लेवल uh, काट के जा रही है कैंडल्स को तो हम उसे लेवल रखेंगे, जोन नहीं बनाएँगे। ओके, एंड और एक रूल और हमारा था दैट इज अगर डेस्कटॉप यूज कर रहे हो तो ऑल्टर एनालिसिस का हम यूज जरूर करेंगे। अगर ऑल्टर एनालिसिस पे हमें जो लेवल्स मिल रही है हम उन लेवल्स को पहले रिस्पेक्ट करवाएँगे, उसके बाद में अगर हमें और लेवल चाहिए तो हम उसे और थोड़ा सा प्रीवियस चार्ट्स के ऊपर मूव करेंगे और प्रीवियस डाटा को यूज करके हम एनालाइज करेंगे। तो बहुत ही इजीली, बहुत ही चार रूल्स की मदद से आप priceaction की मदद से बहुत अच्छी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लेवल को मार्क कर सकते हो और इनके बेसिस पर रीटेस्ट बेस्ड एंट्रीज आप ले सकते हो, बहुत अच्छी एक्यूरेसी आपको मिल सकती है। आई होप ये टॉपिक आपका पूरा तरीके से क्लियर हो चुका होगा, बहुत मदद मिली होगी आपको समझने के लिए। अगर आपको एटलीस्ट कुछ फायदा हुआ है तो प्लीज वीडियो को LIKE करना, चैनल को SHARE करना और SUBSCRIBE भी कर देना। और thanks for watching this video, keep sharing and supporting our channel. Thanks again guys. और टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, बहुत अच्छा डाटा एनालिसिस मिलता रहता है वहां पे, चार्ट मिलते रहते हैं, बहुत कुछ मैं डिस्कस करता रहता हूँ, तो बहुत ज्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। सो, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। Thanks again for watching this video.